हेलो एवरीवन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिस फॉल एल टाबलेट के बारे में जो कि इस टाबलेट के इस्तमाल सरेरी कमजोरी खून की कमी या कुडिनी के पेसेंट्स होते हैं तो उन सभी कंडिशनों में इससे बहुत ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं सिस फॉल एल टाबलेट के बारे में इसमें कॉंबिनेशन का है कॉंबिनेशनों क्या काम है कौन-कौन से प्रफज़ों में इस्तमाल करते हैं क्या डोज है क्या साइड इफेक्ट है यह सभी बाते हम इस वीडियो म में क्या क्या combination है तो इसमें एक ही combination है जो कि L-methyl folate calcium है जो कि हर एक tablet में आपको 1Mg अबलेबल हो जाता है जो कि यहां folic acid का active form है L-methyl folate calcium जो कि body में folate level के कम हो जाने कारण काफी तरीकी समस्या होने लगती है बोडी में खून नहीं बन पाता है सारे री कमजोरी हो जाती है सारे री अनेको समस्या होने लगती है तो उन सभी condition में L-methyl folate जो भी deficiency होती है बोडी में तो उनको recover करने में काफी कारगर होता है इसे खा साथ यह kidney के functions को भी improve करता है जो भी kidney stone होने के chances होते हैं तो उन chances को बहुत ज्यादा कम करने में काफी कारगर हो जाता है या जो हो चुका है kidney stone तो उनको यह breakdown करने का काम करता है और urine के through से निकालने में मदद करता है इसके साथे साथ body को detox करता है kidney liver को healthy बनाय रखने में काफी कारगर होता है इसके साथे साथ kidney में किसी परकार का inflammation हो जाता है kidney में सुझन हो जाती है To ő सभी condition में भी L matter folate calcium काफ़े ज्यादा effective होता है इसके साथे साथ kidney और liver को regenerate करने में काफी कारगर होता है उनके functions को improve करता है इसके साथे साथ यह uric acid level को body में maintain रखने में भी कारगर होता है तो इन से भी condition में L-methyl folate calcium के इस्तमाल करते हैं इसे multiple purpose में इस्तमाल किया जाता है क्योंकि इस multiple purpose में इस्तमाल किया जाता है डॉक्टर अपने हिसाब से patient को इसे prescribe करते है बात करें इस दवा का क्या dose होता है तो normally इसे दिन में एक बार रात को सोते होक्त खाना खाने के बाद इससे इस्तमाल किया जाता है यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है इसे और भी दवाईयों के साथ combine करके दिया जाता है जिसे जो भी आप इस समय से हो बहुत जल्दी solve हो जाए इसलिए आप इस दवा के इस्तमाल और इसका dose का confirmation किसे नहीं लेना है अगर आप pregnant lady है ब्रिस्विडिंग मदर हैं किसी परकार का कोई भी critical medical condition में कोई medicine का course चल रहा है तो उन से भी condition एल टाब्लेट के बारे में जानकारी अगर आपको वीडियो यह जानकारी एच्छे लगी तो प्रीज लाइक कीजेगा और हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजेगा आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू फॉर वाचिंग